नमस्कार, आप देख रहे हैं The National TV. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान। Alia Bhatt ने नहीं की 2021 की ये ब्लॉकबस्टर फिल्म बन गई Kiara Advani की किस्मत। ऐसा कई बार देखा गया है कि कोई बड़ा कलाकार किसी न किसी वजह के चलते कोई फिल्म छोड़ देता है, जिससे उसकी जूनियर की किस्मत बन जाती है। साल 2021 में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिला। तब Sidharth Malhotra की शेरशाह ओटीटी की सबसे सफल फिल्म साबित हुई, जिसमें Kiara Advani ने काम किया और काफी सराहना प्राप्त की। शेरशाह के सुपरहिट होते ही Kiara Advani को ए लिस्ट हीरोइनों में एंट्री मिल गई और ऐसा कहा जाने लगा कि वो इस जनरेशन की सबसे सफल हीरोइनों में शामिल हो गई हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस फिल्म ने Kiara Advani की किस्मत बदल कर रख दी, वो पहले Alia Bhatt को ऑफर की गई थी। जी हाँ, हम मजाक नहीं कर रहे। इंडिया टाइम्स की एक ताजा रिपोर्ट की माने तो फिल्म शेरशाह के लिए Alia Bhatt पहली पसंद थी, लेकिन उन्होंने बिजी शेड्यूल्स के चलते इस फिल्म को छोड़ दिया। इसके बाद करण जौहर ने Kiara Advani को शेरशाह के लिए साइन किया और वो नंबर वन हीरोइन की लिस्ट में एंट्री करने में कामयाब हो गई। शेरशाह को ओटीटी पर शानदार व्यूअरशिप मिली और ट्रेंड एक्सपर्ट्स ने इसे सिद्धार्थ के करियर की सबसे सफल फिल्म करार दिया। फिल्म शेरशाह में Sidharth Malhotra ने कैप्टन विक्रम बत्रा का किरदार निभाया था। कैप्टन विक्रम बत्रा ने कारगिल वॉर में अपने प्राणों की आहुति देकर हमारे देश के झंडे का मान बढ़ाया। फिल्म में Kiara Advani ने विक्रम बत्रा की गर्लफ्रेंड का किरदार निभाया, जिन्होंने विक्रम बत्रा की मृत्यु के बाद भी शादी नहीं की। कियारा ने इस रोल में जान भर दी। Kiara Advani और Sidharth Malhotra की जोड़ी को दर्शकों ने इस फिल्म में काफी ज्यादा पसंद किया। इसी फिल्म के दौरान उनके बीच डेटिंग का सिलसिला शुरू हुआ, जो अभी तक जारी है। हम आशा करते हैं कि हमारी आज की रिपोर्ट आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल The National TV को। धन्यवाद।